नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Trending India News. इस वक्त की सबसे बड़ी खबर है, जी हां दोस्तों, मैं आपको बताना चाहता हूं कि चाइना सरकार ने दक्षिणी चीन सागर में अपने तटरक्षकों को विदेशी जहाज़ों को देखते ही गोली मारने का आदेश दे दिया है। जी हां दोस्तों, अब इससे आप समझ सकते हैं कि दक्षिणी चीन सागर में कहीं ना कहीं एक तरीके से अमेरिका और चाइना के बीच में शीत युद्ध छिड़ चुका है। जी हां दोस्तों, अमेरिका के नए राष्ट्रपति बाइडन की शपथ लेने के बाद चाइना ने दक्षिणी चीन सागर में जिस तरीके का फैसला लिया है वो कहीं ना कहीं जो है अमेरिका के लिए संकट खड़ा करने वाला है। दोस्तों, मैं आपको बताना चाहता हूं कि दक्षिणी चीन सागर में वियतनाम, कंबोडिया, फिलीपींस, जापान ये देश कहते रहे हैं कि ये हमारा भूभाग है, लेकिन इसके 80 फीसदी हिस्सों पर चाइना अपना दावा पेश करता रहा है। और अब इस कड़ी में चाइना ने एक नया फैसला लिया है। जी हां, विदेशी जहाज़ों को दक्षिणी चीन सागर में देखते ही अपने कोस्ट गार्ड के द्वारा गोली मारने का आदेश दे दिया है। दोस्तों, मैं आपको बताना चाहता हूं कि अमेरिका भी इस दक्षिणी चीन सागर में अपनी दिलचस्पी दिखाता रहा है, जिसका मुख्य कारण है कि इस इलाके से लगभग एक वर्ष में फाइव ट्रिलियन डॉलर का व्यापार होता है और यहाँ पर बहुत सारे तेल के भंडार और गैस खनिज पदार्थ पाए जाते हैं। तो दोस्तों, अब यह कहीं ना कहीं अमेरिका के लिए जो है मुश्किल खड़ी हो गई है कि आखिर चाइना ने जिस तरीके का फैसला लिया है वो कहीं ना कहीं अमेरिकी और बाइडन के लिए चुनौती है। दोस्तों, मैं आपको बताना चाहता हूं कि अभी हाल के दिनों में अमेरिकी नौसेना ने इस क्षेत्र में युद्धाभ्यास किया था और अपने सबसे खतरनाक B fifty two H bomber को यहाँ पर जो है तैनात किया था और उसने यहाँ पर कई बार उड़ानें भी भरी थी, जिसके जवाब में चाइना ने अपनी मिसाइलों की तस्वीरें ट्वीट करके अमेरिका को धमकाने की कोशिश की थी। लेकिन अब चाइना ने जिस तरीके से यह नया फैसला लिया है, इसके बाद से यह कहना गलत नहीं होगा कि यह बाइडन के लिए नई मुसीबत खड़ी कर दी है चाइनीज राष्ट्रपति शी जिनपिंग ने। और दक्षिणी चीन सागर को लेकर चाइना जिस तरीके से इंटरनेशनल ट्रिब्यून और हर चीज़ों को मानने से इनकार कर रहा है, अब इसका काउंटर अमेरिका किस तरीके से करेगा। दोस्तों, ये खबरें आपको कैसी लगीं हमें हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए और हमारा चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। जय हिंद, जय भारत।